ये है Cbse के एग्जाम कंट्रोलर डॉक्टर संयम भारद्वाज जी। आज इनके तरफ से एक लाइव सेशन चला जिसमें उन्होंने 2024 बोर्ड एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में कहा है, जो कि Cbse class 10th और 12th में पढ़ने वाले सारे बच्चों के लिए जानना ज़रूरी है। एक एक करके मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बताऊंगा, वीडियो को आप पूरा शुरू से लास्ट तक देखते रहना। Hello everyone, this is your Roshan भैया। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले वो जब लाइव आए तो उन्होंने सबसे पहले तो ये बात कही कि इस साल जो 2024 की आपकी बोर्ड परीक्षा हो रही है ये अपने आप में वेरी स्पेशल है। क्यों स्पेशल है तो इसको लेकर आने आगे इन्होंने कहा कि इस बार की जो एग्जामिनेशंस है वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड हो रही है। अब कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्या है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस क्या होते हैं, इसको लेके उन्होंने थोड़ी सी बातें कही भी है। अगर आपको उनका लाइव सेशन देखना होगा तो आप यूट्यूब पे जाके देख भी सकते हो। अब उन्होंने जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बातें कही हैं एक एक करके मैं आप लोग को वो सारी चीज़ें जो है वो बता रहा हूँ। सबसे पहले उन्होंने तो ये कहा, एक डेटा दिखाया कि इस बार जो 2024 की बोर्ड परीक्षा हो रही है इसमें class 10th के करीब इतने स्टूडेंट्स होंगे, class 12th के इतने स्टूडेंट्स होंगे, total number of students thirty nine nine lakh eighty one thousand five hundred eleven होगा। समझ सकते हो इतने सारे स्टूडेंट्स जो है इस बार 2024 बोर्ड परीक्षा अपीयर कर रहे हैं। टेंथ वालों का तो काफ़ी ज़्यादा संख्या है, 22 लाख तो सिर्फ class 10th वाले बच्चे इस बार बोर्ड परीक्षा दे रहे हैं। इसको लेकर टोटल जो एग्जामिनेशन सेंटर बनाया गया है वो 7127 है। सब्जेक्ट ऑफ एग्जामिनेशन, कितने सब्जेक्ट की परीक्षा होगी ये यहाँ पे दिया हुआ है। कॉम्बिनेशन ऑफर्ड बाय सब्जेक्ट, ये सब सारा यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये सब कुछ डेटा दिया गया सबसे पहले उनके तरफ से। अब उन्होंने क्वेश्चन पेपर को भी लेके कुछ चीज़ें बताई। क्वेश्चन पेपर को लेकर जो आपकी 2024 की बोर्ड परीक्षा हो रही है इसमें आपके क्वेश्चन पेपर को लेकर क्या-क्या बातें कही है। देखो, सबसे पहले क्वेश्चन पेपर को लेके ये बताई, क्वेश्चन पेपर जो इस बार बने हैं ये करीब 4500 बने हैं, मतलब टोटल सब्जेक्ट का 4500 क्वेश्चन पेपर बना है। कितने पेजेस का बना है, कितने केजी का बना है, वो सब सारी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे गिवन आप लोगों को दिख रहा होगा। कितने लैंग्वेज में बने हैं, टोटल बैग्स इसके लिए कितने यूज्ड हुए, समझ लो टोटल बैग्स कितने यूज्ड हुए हैं इन क्वेश्चन पेपर को लेकर, ये भी दिया हुआ है। कितने पोस्ट ऑफिसेज में इन क्वेश्चन पेपर को भेजा गया, ये सब सारी डेटा यहाँ पे दी हुई है। आगे आपके एग्जामिनेशन से भी रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें दी गई है। बस वीडियो का पूरा लास्ट तक देखते रहना, हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा जो उन्होंने अपने लाइव सेशन के दौरान बताई है। आप देखो उन्होंने क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें मेंशन की है। देखो, कुछ लोगों का मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड है, कुछ लोगों का बेसिक मैथमेटिक्स है, कुछ लोगों का हिंदी ए है, कुछ लोगों का हिंदी बी है, इसी प्रकार से किसी का इंग्लिश कम्युनिकेटिव है, किसी का इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर है। तो इसके लिए जिन भी बच्चों का अलग अलग होगा तो उनके लिए सेपरेट सीटिंग अरेंजमेंट होनी चाहिए, इस चीज़ को लेके यहाँ पे दिया हुआ। इसके लिए जो क्वेश्चन पेपर होगा उनको भी करेक्टली मिलनी चाहिए। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो लिखी है। अब इसके बाद क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए हैं 2024 बोर्ड एग्जामिनेशन को लेकर, इसको यहाँ पे देखो दिया है। सबसे पहले कि मोबाइल तो आपको बिल्कुल भी परमिट नहीं है, आप एग्जामिनेशन सेंटर पे मोबाइल लेके नहीं जा सकते हैं।
इसके बाद है क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम होता है, कई बार ऐसा होता है ना कि क्वेश्चन पेपर या तो हमें समझ में नहीं आता है या तो कुछ मिसप्रिंट हो जाते हैं, कुछ गलती होता है, तो हम परेशान होने लगते हैं ना। तो इसको लेकर जो भी आपके सामने टीचर्स होंगे, जो आपके एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा रहे होंगे, तो उनसे बात करनी है। तो वो टीचर भी आपकी हेल्प नहीं कर सकते हैं। वो क्या करेंगे, वो वही क्वेश्चन पेपर जो है वो प्रिंसिपल के पास लेकर जाएंगे एंड प्रिंसिपल ही उस क्वेश्चन पेपर को लेकर जो चीज़ें हैं वो आपको एग्जामिनेशन हॉल में ही इंस्ट्रक्शंस देंगे, ठीक है। अगर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम्स आती है क्वेश्चन पेपर में तो। और इंपॉर्टेंट बात क्या कही, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि उन्होंने अपने लाइव सेशन के दौरान कम से कम चार से पाँच बार उन्होंने रिपीट किया होगा, वो यही है कि एग्जामिनेशन सेंटर पे आपको टाइमली पहुंचना है, टाइमली पहुंचना है। कब तक पहुंचना है तो इसको लेकर दिया हुआ है, देख लो एकदम स्ट्रिक्ट जो स्ट्रिक्ट आदेश जो है आप बोल सकते हो Cbse की तरफ से दी गई है कि आप एक एग्जामिनेशन सेंटर पे जो है वो दस बजे तक पहुंच जाना है। दस बजे के बाद आपको परमिट नहीं किया जाएगा। ध्यान रखो, अगर दस बजे और उसके बाद आप एग्जामिनेशन सेंटर पहुंचते हो तो गेट बंद हो जाएगा, आपको एग्जामिनेशन नहीं देने बनेगा एंड आप फिर फेल हो जाओगे। तो इस चीज़ को बिल्कुल भी ध्यान में रखना एंड इसको बिल्कुल भी अपने दिमाग में सेट कर लेना कि आपको एनी how ten A M तक एग्जामिनेशन सेंटर तक पहुंच जाना है। और ये इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और क्या क्या थी, तो आपको अपने स्कूल यूनिफॉर्म में जाना है, क्या क्या लेकर जाना है, तो स्कूल का आई कार्ड लेकर जाना है, एडमिट कार्ड लेकर जाना है और जो भी परमिटेड आइटम्स होंगे वही सब लेके जाना है। आपको मोबाइल नहीं लेके जाना है, वॉलेट नहीं लेकर जाना है, चैट जीपीटी नहीं लेके जाना है, कुछ और भी इसी तरह से गैजेट्स वगैरह होंगे तो वो आपको लेकर नहीं जाना है, ठीक है, ध्यान में रह गया होगा। अब इसका एक और दिया हुआ है कि जो भी क्वेश्चन पेपर में इंस्ट्रक्शंस होंगे, आंसर बुक में इंस्ट्रक्शंस होंगे, उसको अच्छे से आपको पढ़ना है, ये सब सारा चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें और इम्पोर्टेंट क्या है, देखो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक पॉइंट उन्होंने क्या कही है, इसको ध्यान देखो, correct entry in answer books by the students. जो कॉपी आप लोग को मिलेगी आंसर्स लिखने के लिए, जिसमें आप आंसर्स लिखोगे तो उसकी जो front page होगी उसको बिल्कुल करेक्ट भरना है, उसमें गलती नहीं करना है। वो गलती करोगे डायरेक्ट आप फेल होगे। इस चीज़ का आप ध्यान में रखो, आपकी रिजल्ट चल पेंडिंग में चली जाएगी, आप फेल हो जाओगे। इस वजह से इन्होंने साफ इन्फॉर्मेशन दे दिया है। Cbse के कंट्रोलर है doctor Swayam Bhardwaj ji, live session के दौरान इन्होंने ये बात कही है कि करेक्ट एंट्री आपको करनी है। अगर आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम होता होगा कि कैसे हम करेक्ट एंट्री करेंगे, अपने आंसर शीट का front page हम कैसे भरेंगे, नहीं आता होगा, इसकी वीडियो हमने जस्ट एक सप्ताह पहले ही बना दी है, उसका मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा, जाके जरूर देख लेना। उसमें एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, उस वीडियो में बहुत सारे बच्चों के ये भी कमेंट्स आए, उसमें करीब ट्वेंटी टू थाउजेंड से भी ज़्यादा व्यूज़ अभी तक आ चुके होंगे। उसमें एक जो कॉमन जो क्वेश्चन था स्टूडेंट्स के माइंड में ये चीज़ आया रोल नंबर को लेकर। देखो बहुत सारे बच्चों के ये उसमें कमेंट्स थे कि सर हमारे रोल नंबर सात डिजिट की है, बट अगर छः कॉलम है तो कॉलम है तो हम कैसे भरें, छः बॉक्सेस मतलब यहाँ पे बने हुए हैं तो कैसे भरेंगे। देखो पहली बात तो ये कि उसमें आपको सेवन बॉक्सेस मिल जाएंगे जितने डिजिट के आपके रोल नंबर होंगे। एक बार एक बार जरूर चेक कर लेना कि सेवन डिजिट्स के रोल नंबर है या छः डिजिट के रोल नंबर है भरने से पहले, क्योंकि रोल नंबर गलती मत करना। मैं बार बार आपको इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ कि रोल नंबर गलती मत करना। तो पहले चेक कर लेना कि छः डिजिट का जो बॉक्स है वो बना हुआ है या सात डिजिट का बना हुआ है। अगर छः डिजिट का बना हुआ है बॉक्स और रोल नंबर सात डिजिट का है तो क्या करना होगा, पहला एक पहला वाला जो डिजिट है इस बॉक्स के पहले लिखना होगा, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना। फिर भी समझ में अभी आपको अगर नहीं आ रहा होगा कि सर मुझे पता नहीं चल रहा है कि कैसे हम फील करेंगे, तो जो भी आपके सामने अभी जब आप एग्ज़ाम दे रहे होंगे ना, तो आपके सामने जो टीचर होंगे ना उनसे पूछ लेना कि सर यहाँ पे तो छः ही बॉक्सेज हैं बट हमारे रोल नंबर सात बॉक्सेज हैं, या तो हो सकता है सात बॉक्सेज हो आपकी रोल नंबर आठ बॉक्सेज की होंगी। तो वैसे कंडीशन पे आप टीचर से पूछ लेना कि इसको कैसे फिल करना है, ठीक है। अपने मन से कुछ भी मत भर देना, मैं बार बार इस चीज़ को कह रहा हूँ आपको, क्योंकि संयम भारद्वाज जी आपको खुद कह रहे हैं कि किसी भी तरह का कोई गलती आपको नहीं करना है। एग्जामिनेशंस एग्जामिनेशंस के कॉपी फिल करने को लेकर आपको किसी तरह कोई गलती नहीं करना है, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि no students be allowed to leave the examination centre before the examination is over. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब तक कि आपकी एग्जामिनेशन पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो जाती है किसी भी स्टूडेंट्स को बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। आपको पूरा एग्जामिनेशन ख़त्म करने के बाद ही एग्जामिनेशन के बाहर जाने दिया जाएगा, ठीक है। एक कॉपी चेकिंग से रिलेटेड उन्होंने एक बात ये भी कही कि इनका एक Cbse वालों का इस बार एम है कि जो इवैल्यूएशन होगी यानी कॉपियों की चेकिंग होगी, इसमें किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी नहीं होगी। इसके लिए उन्होंने कम आंसर बुक को उन्होंने साइन करने का फैसला लिया है। बीस से पच्चीस आंसर बुक एक दिन में साइन होंगे, आठ घंटे का ये समय होगा, ठीक है। एंड संडे को कोई भी इवैल्यूएशन वर्क नहीं होगा, संडे को काम नहीं होगा, मतलब कि संडे को कॉपी चेकिंग नहीं होगा। आप देखो एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, जो जब आप एग्जामिनेशंस दे रहे होगे ना तो उनके बेल के शेड्यूल को लेकर भी यहाँ पे दिया हुआ है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा। देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि last entry in the examination centre. Examination centre के लिए लास्ट एंट्री की कब तक है, दस बजे तक। दस बजे के बाद आपको इंटर नहीं किया जाएगा, जैसे कि मैंने शुरू में ही कहा, इस चीज़ को लेकर वो बार बार कहते रहे हैं, ठीक है। अब जैसे ही आप दस बजे पहुंच गए तो आपको क्वेश्चन पेपर मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। दस बजे से आपको क्वेश्चन पेपर को क्लास पे क्लास में मिलना शुरू हो जाएगा। इस समय आपको एक लॉन्ग बेल मिलेगा, एक लंबा सा बेल मिलेगा, जैसे होता है ton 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 ton, जैसे छुट्टी की आवाज़ वाली बेल कैसे होती है उस टाइप का एक बेल मिलेगा, ठीक है। अब जैसे ही आपका टेन फिफ्टीन होता है तो इस समय आपका क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट होगा। देखो यहाँ से आपको यहाँ तक पंद्रह मिनट के बीच में आपकी सीटिंग अरेंजमेंट होगी, आपका जहाँ पे जिस भी जगह पे आपको बैठना होगा तो उस जगह पे आपको बैठाया जाएगा। जैसे ही ये दस पंद्रह हो गया तो दस पंद्रह में आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। अब जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिला तो ऐसा नहीं कि आपको आंसर सडनली लिखना स्टार्ट कर देना है, नहीं, आपको आंसर्स लिखना स्टार्ट करना है टेन थर्टी से, और आंसर क्वेश्चन पेपर जो होगा मे बी कि सील्ड होगा, तो वो वो आप फाड़ सकते हो, लेकिन आपको आंसर्स नहीं लिखना होगा, इस चीज़ को ध्यान में रखना। क्योंकि यहाँ पे देखो ये भी दे दिया है कि एग्जामिनेशन जो है वो स्टार्ट होगी साढ़े दस बजे, आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट मिलेगा। और जब भी आपकी एग्जामिनेशन स्टार्ट होगी ना तो इस समय फिर देखो एक लॉन्ग बेल मिलेगा, यानी वही ton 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 जो छुट्टी वाला बेल होता है ना, एक बार फिर मिलेगी। फिर एक घंटे के बाद एक सिंगल बेल मिलेगी, दो घंटे के बाद एक सिंगल बेल मिलेगी, and two and half hour के बाद भी एक सिंगल बेल मिलेगी। एंड uh, फिर आपका जब 10 मिनट एग्जामिनेशन से पहले बचा हुआ रहेगा तो उस समय भी एक सिंगल बेल मिलेगी, वो कि जो कि एक वार्निंग बेल होगी, ठीक है। उस समय एक वार्निंग बेल होगी, 10 मिनट से पहले जो बेल बजेगी। एंड जैसे ही फिर लॉन्ग बेल बज गया, मतलब फिर से वही घंटी वाला छुट्टी वाला घंटी बजा, दैट मीन्स समझो कि आपका एग्जामिनेशन खत्म हो गया, ठीक है। तो ये कुछ ज़रूरी इंस्ट्रक्शंस थे जो कि एग्ज़ाम कंट्रोलर ने आप लोग को दिए हुए हैं। आई होप कि आपको ये सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी एंड इन सब चीज़ को फॉलो करना, किसी भी तरह कोई मिस्टेक नहीं करना, वरना फिर जैसे कि मैंने शुरू में कहा ना कि अगर कहीं पर भी कोई भी मिस्टेक करते हो तो सीधे फेल हो जाओगे, चाहे आपने कॉपी कितनी अच्छे से लिखा है या नहीं लिखा है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अपने आंसर शीट का जो front page है उसको सही सही भरना। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, कमेंट बॉक्स में मैंने, मैंने पिन कर दिया है, जाके एक बार देख लेना। मिलते हैं दूसरे वीडियोज़ में। चैनल को भी इसी तरह से इंपॉर्टेंट न्यूज़ पाते रहने के लिए सब्सक्राइब करके रखे रहना। Thank you, bye bye.